Hello everyone, welcome to Teachers Vision. जैसे कि आप सबको पता है, हम A to Z series में इकोनॉमिक्स के जो है टॉपिक्स को कवर कर रहे हैं। उसमें से रिलेटेड हम कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। आज 10 क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे, जिसमें पहला क्वेश्चन में हमें पूछा गया है कि मॉडिफाइड मिक्स रेफरेंस पीरियड, जिसको एम एम आर पी मेथड भी कहते हैं, उसको कैलकुलेट, पॉवर्टी को कैलकुलेशन करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो ये बता पूछ रहे हैं हमसे कि कौन सी कमेटी या किस एजेंसी ने उसको रिकमेंड किया था कि इसका यूज़ होना चाहिए पॉवर्टी एस्टिमेशन के लिए। पहली बात, ये एम एम आर पी यानी कि मॉडिफाइड मिक्स रेफरेंस पीरियड होता क्या है। तो इससे पहले हम बार-बार कह रहे थे पॉवर्टी का एस्टिमेशन हमारे यहाँ इनकम के बेसिस पे इंडिया में होता ही नहीं है। इंडिया में खर्चे के बेसिस पे, एक्सपेंडिचर के बेसिस पे होता है, क्योंकि इनकम में बहुत ज़्यादा डिस्पैरिटी, इनइक्वालिटीज़ है। इस चीज़ को देखते हुए इंडिया में जो भी आपकी एस्टिमेशन होती है पॉवर्टी की, वो खर्चे यानी कि एक्सपेंडिचर के बेसिस पे होती है। तो यहाँ पहली बार कहा कि देखो, खर्चा ज़रूरी नहीं है कि साल का हो, महीने का हो, ऐसा नहीं है। खर्चा जो है हो सकता है एक जैसा खर्चा नहीं हो सकता। खर्चा जो है हो सकता है कुछ एक महीने का हो, कुछ एक हो सकता है वीकली हो, कुछ एक हो सकता है साल के खर्चे हो। इन सबको इकट्ठा लेकर एक एवरेज डिफाइन करना, that is modified mix reference period. बोलने का मतलब क्या है, कुछ खर्चे ऐसे होते हैं जो 7 दिन के यानी कि वीकली खर्चे होते हैं, जैसे कि सब्जियां। सब्जियां महीने के लिए या साल के लिए इकट्ठी नहीं ले सकते हैं, सब्जी मैक्सिमम हम एक वीक के लिए लेंगे, या फिर फ्रूट्स, ये सब अगर हम परचेज कर रहे हैं तो वीकली बेसिस पे करेंगे। वहीं पे कुछ खर्चे ऐसे होते हैं जो 30 डेज़ के यानी कि मंथली बेसिस पे होते हैं, जैसे कि रूम का रेंट देना या फिर कोई और अदर एक्सपेंसेस। तो ये एक्सपेंस वो है जो कि मंथली बेसिस पे होते हैं। कुछ खर्चे ऐसे होते हैं जो सालाना खर्चे यानी कि एक साल के खर्चे होते हैं, जैसे 365 डेज़ में एक बार खर्च कर रहे हो, जैसे कि शूज़ परचेज करना, जैसे कि आपकी स्कूल फीस देना। अब आप कहोगे कि शूज़ साल में एक बार, हो सकता है लोग वीकली लेते हो, हो सकता है मंथली लेते हो, पर ये भी तो देखो ना टॉपिक क्या है, गरीब, दैट इज पॉवर्टी। इसका मतलब यहाँ पे जो है ये जो खर्चे हैं हमने तीन अलग-अलग तरीके से डिफाइन किए, 7 डेज़ के, 30 डेज़ के और 365 डेज़ के। तो जब भी हम वीकली, मंथली, ईयरली खर्चे का एक एवरेज डिफाइन करके पॉवर्टी का एस्टिमेशन करते हैं, उसको मॉडिफाइड मिक्स रेफरेंस पीरियड कहते हैं। और इस चीज़ के रिकमेंडेशन सी रंगराजन कमेटी ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one, which of the following is a cause of migration of unskilled labour. ये हमसे पूछ रहे हैं कि इंडिया में जो अनस्किल्ड लेबर है वो एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेट कर रही है, उसका मेजर कॉज क्या है? पॉपुलेशन, पॉवर्टी, पॉल्यूशन या ऑल ऑफ द अबव।
पहली बात, मान लो हमें एक मशीन ऑपरेट करवानी है, तो अगर हमारे पास स्किल्ड ऑपरेटर होगा तो हम उससे ऑपरेट करवाएंगे। एक पर्सन जिसने मशीन ही पहली बार देखा, क्या हम उसे काम पे रखेंगे? कभी नहीं। इसका मतलब स्किल्ड वर्कर यूजुअली कम माइग्रेशन करते हैं, बट जो अनस्किल्ड वर्कर्स होते हैं वो ज़्यादातर माइग्रेट करते रहते हैं। क्यों? क्योंकि उनको पैसा कमाना है। पैसा कमाना है तो इसका मतलब है क्या, वो किस चीज़ को फेस कर रहे हैं? गरीबी यानी कि पॉवर्टी को फेस कर रहे हैं, और उस गरीबी से बाहर निकलने के लिए वो एक जगह से दूसरी जगह क्या होते हैं, माइग्रेट होते हैं, यानी कि शिफ्ट होते हैं। तो अनस्किल्ड वर्कर के माइग्रेशन का कारण उनकी गरीबी यानी कि पॉवर्टी होती है। थर्ड क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि इंडिया में पॉवर्टी के एस्टिमेशन कौन करता है। सबसे पहली बात, सबसे इंपॉर्टेंट कंसर्न है कि पॉवर्टी होता क्या है। तो अगर हम इकोनॉमी के एस्पेक्ट में समझें कि पॉवर्टी क्या चीज़ है, तो इकोनॉमी के अकॉर्डिंग पॉवर्टी यानी कि पुअर वो इंसान है जो आपकी बेसिक नीड्स को फुलफिल ना करने पाए। तो जो बेसिक नीड्स को फुलफिल ना कर पाए ऐसे पर्सन को as per the definition of economy हम पुअर डिफाइन करते हैं, यानी कि पॉवर्टी के अकॉर्डिंग हम डिफाइन करते हैं। जैसे कि एक एग्जाम्पल लेते हैं, इंडिया में बेसिक नीड रोटी कपड़ा मकान है। रोटी हो तीन टाइम की खाने के लिए, सर छुपाने के लिए छत हो और आपके तन ढकने के लिए कपड़ा है, तो इसका मतलब आप गरीब नहीं हो। और अगर आप ये अफोर्ड नहीं कर पा रहे हो तो इकोनॉमिकली आप पुअर हो as per the definition of poverty. अब देखो, हर एक कंट्री का अपना जो एस्टिमेशन है बेसिक नीड का वो डिफरेंट होता है। जैसे कि अफ्रीका, अफ्रीका वाले लोग कहते हैं सर छुपाने के लिए छत ना हो कोई दिक्कत नहीं है, कपड़ा पहनने के लिए ना हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, बट खाने के लिए रोटी हो, तो इसका मतलब उनके एस्टिमेशन अपने हिसाब से है। यूएस यूके जैसे डेवलप्ड कंट्री कहते हैं रोटी कपड़ा मकान तो ज़रूरी है, हेल्थ भी ज़रूरी है, एजुकेशन भी ज़रूरी है, ड्रिंकिंग वाटर भी ज़रूरी है और इंटरनेट फैसिलिटी ये सबसे इंपॉर्टेंट है। तो इनका बेसिक नीड इनके अकॉर्डिंग है। तो हर कंट्री का बेसिक नीड अलग होता है और इंडिया की बेसिक नीड रोटी कपड़ा और मकान हो जाएगा। तो यहाँ पे हम जो है कह रहे हैं जो पर्सन बेसिक नीड को फुलफिल ना करने पाए वो क्या है, पुअर है। अब ये पॉवर्टी के एस्टिमेशन कौन पुअर है कौन पुअर नहीं है, इस चीज़ को डिफाइन करने के लिए एक एग्जाम्पल से समझो। मान लो ये बास्केट है, इसमें मैंने सारी बेसिक नीड रख दी और हमारी बेसिक नीड है क्या क्या, रोटी कपड़ा और मकान। तो मैंने क्या किया, ये बेसिक नीड जो है सारी की सारी एक बास्केट में रख ली और अगर एक पर्सन को इसको फुलफिल करना है तो इस बास्केट को परचेज करना पड़ेगा। और अगर पर्सन को इस बास्केट को परचेज करना है तो मैंने एक एस्टिमेशन जो है डिराइव किया और मैंने कहा जो भी पर्सन thirty three rupees per day जो है अर्न कर रहा है वो गरीब नहीं है, वो आराम से इस बेसिक नीड को फुलफिल कर सकता है। तो यहाँ मैंने एक इमेजिनरी लाइन की एस्टिमेशन दे दी और ये जो मैंने इमेजिनरी लाइन की एस्टिमेशन दे दी है इसे हम डिफाइन करते हैं एज अ पॉवर्टी लाइन। और इंडिया में इसकी एस्टिमेशन एक ऑर्गेनाइजेशन करता है जिसे हम कहते हैं नीति आयोग। जो भी पर्सन 33 और 33 से अबव कमाएगा उसे हम कहेंगे अबव पॉवर्टी लाइन, और जो भी पर्सन इस बार से कम कमा रहा है उसे हम डिफाइन करेंगे as a below poverty line. Next question पे प्रोसीड करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है who is empowered to control the expansion of bank credit. देखो बैंक को कितना पैसा देना है, उनको कितना क्रेडिट करना है, कितना पैसा किस टाइम पे देना है, कितना लोन आपका असेस करना है, कितना लोन देना है, ये सब काम किस कौन करता है? Reserve bank of India. तो सारे बैंक्स को मैनेज करना, बैंकर टू द बैंक किसको कहते हैं? Reserve bank of India. तो बैंक क्रेडिट को कंट्रोल करना, उसको कितना एक्सपैंड करना है, कितना कंसोलिडेट करना है, ये सारा decision reserve bank of India का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है क्या क्या इंडिकेटर है मॉनेटरी पॉलिसी के। मॉनेटरी पॉलिसी होता क्या है? जब भी आप पैसे के फ्लो को मार्केट में मेंटेन करना चाहते हो उसे मॉनेटरी पॉलिसी कहते हैं। अब पैसे के फ्लो की बात हो रही है तो पैसा मार्केट में लाना रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का काम है, क्योंकि करेंसी प्रिंट करना भी उनका काम है। तो ये सर्टेन टूल्स का यूज़ करते हैं, जैसे कि आपका सीआरआर, कैश रिजर्व रेशियो। यहाँ पे देखो 2016 में काफ़ी सारे बैंक बैंकरप्ट हो गए थे। इस कंडीशन से बाहर निकलने के लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का एस्टैब्लिशमेंट किया, जिसमें इन्होंने सर्टेन टूल को डिफाइन किया। उसमें से एक है कैश रिजर्व रेशियो। यहाँ आरबीआई ने कहा देखो कल दिन कोई भी बैंक बैंकरप्ट हो सकता है, इसीलिए यहाँ आरबीआई गाइडलाइंस में कहते हैं कि तुम्हें कुछ कैश डिपॉजिट के तौर पे आरबीआई के पास रखना पड़ेगा, ताकि कल दिन अगर तुम डूब भी जाओ तो अपना पैसा आराम से यूटिलाइज कर लो। तो जब भी कोई बैंक डिपॉजिट के तौर पे कैश जो है रखता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास, उसे कैश रिजर्व रेशियो यानी कि सीआरआर कहते हैं। साथ में जीडीपी, अब देखो जीडीपी, मान लो इस साल गेहूं की फसल बहुत अच्छी हुई, गेहूं की फसल जो है फार्मर ने काट दी, काटने के बाद सारी उन्होंने अपने लिए नहीं रखने, कुछ अपनी यूटिलाइजेशन के लिए रखेंगे, बाकी जो फार्मर है आगे फर्दर सेल कर देंगे, कुछ गवर्नमेंट के पास चला जाएगा, कुछ आपकी इंडस्ट्रीज के पास चला जाएगा। इंडस्ट्री अच्छे से आटा बनाएँगे, लेबलिंग ब्रांडिंग करके मार्केट में उतार देगी। वहीं पे गवर्नमेंट कुछ एक स्टॉक मेंटेन करेगी ताकि पूरा साल राशन डिपो में भेज सके, और उसके बाहर जो बच रहा है वो भी तो फर्दर सेल करेंगे। तो गेहूं की फसल बेचने के बाद टोटल हमारे हाथ में कितना पैसा है, that is gross domestic product. इस तरह की कितनी सारी चीज़ें हैं जिनका प्रोडक्शन इंडिया में होता है, उन सबको बेचने के बाद देश के हाथ में कितना पैसा है, that is gross domestic product. Inflation, महंगाई, अब देखो आरबीआई का काम इन्फ्लेशन को लिमिट करना भी है, साथ में जो है पैसे को मेंटेन करना, जीडीपी को मेंटेन करना भी है, सीआरआर को मेंटेन करना भी है, और मॉनेटरी पॉलिसी बनाता कौन है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो ये तीनों के तीनों, यानी कि इसका answer all of the above हो जाएगा, सारे के सारे इंडिकेटर है किसके, आपके मॉनेटरी पॉलिसी के। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है who is empowered to control the expansion of bank credit, यानी कि बैंक को कितना क्रेडिट करना है, कितना एक्सपैंड करना है, ये सब decision Reserve Bank of India के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है under the public distribution system, जिसको पीडीएस राशन डिपो कहते हैं, इसमें जो है राशन शॉप्स को इंट्रोड्यूस किया गया था जो कि स्टॉक को मेंटेन करता है, जैसे कि food grain, sugar, kerosene oil, cooking oil, इनको किस नाम से जाना जाता है? Easy price shop, issue price shop, fair price shop या नन ऑफ द अबव। तो देखो राशन डिपो का इंट्रोडक्शन इसीलिए किया गया था ताकि फेयर, एक किफ़ायती दाम पे जो है जनता को उसका बेनिफिट मिल सके या फिर जनता उसका कंजम्पशन कर सके। तो इसका मतलब राशन डिपो में जो भी स्टॉक मेंटेन किया जाता है वो आपको कैसे दाम में मिलता है? फेयर प्राइस। इसीलिए पीडीएस को हम फेयर प्राइस शॉप्स भी कहते हैं। नेक्स्ट में हमसे पूछा गया व्हाट इज सीआरआर, ये मैंने अभी पहले भी डिफाइन करा। इसमें स्टेटमेंट पहला कह रहा है कि it is percentage of bank deposit that the RBI keeps as a gold deposit only. ये कह रहे हैं बैंक जो है गोल्ड डिपॉजिट के तौर पे आरबीआई के पास जो रखेगा उसे सीआरआर कहते हैं। अभी मैंने कहा जब भी आपका डिपॉजिट के तौर पे बैंक जो है आरबीआई के पास रिजर्व या बैलेंसेस रखे वो सीआरआर होता है, और जब भी गोल्ड डिपॉजिट एंड ऑल ये सब चीज़ें रखे इसे एसएलआर स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो कहते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। जब भी बैंक जो है डिपॉजिट के तौर पे कोई भी रिजर्व या बैलेंस कैश के तौर पे रखेगा किसके पास, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास, that is cash reserve ratio. Next question में हमसे पूछा गया कौन सी स्टेटमेंट सही है एसएलआर स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो के अकॉर्डिंग। पहली स्टेटमेंट कह रहा है कि इसको मेंटेन करना पड़ेगा सारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को। दूसरा कह रहा है ये लिक्विड कैश, लिक्विड असेट को भी मेंटेन करता है, और ये जो है नॉन कैश फॉर्म में होगी। मैंने अभी भी समझाया, कैश के फॉर्म में अगर कभी डिपॉजिट रखोगे वो सीआरआर होगा, और जब भी नॉन कैश फॉर्म में कोई चीज़ रखोगे उसे एसएलआर कहते हैं। और साथ में इसमें लिक्विड एसेट बराबर सही है, यहाँ पे जो है एसएलआर में लिक्विड कैश, आपके असेट्स, असेट्स के अलावा आपका गोल्ड, ये सब जो है डिपॉजिट के तौर पे जब भी बैंक आरबीआई के पास रखता है उसे एसएलआर कहते हैं, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो। इसका मतलब बी भी सही है।
और ये सब मेंटेन करना सारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के लिए मैंडेटरी है ताकि वो बैंकरप्ट ना हो सके। तो इसका करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा D, that is all of the above. Next statement पर प्रोसीड करते हैं, which of the following is the first bank establish in India. इस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग हमसे पूछा जा रहा है कि इंडिया में सबसे पहला बैंक कौन सा एस्टैब्लिश हुआ। इंडिया का बैंक यानी कि बैंक ऑफ हिंदुस्तान, और बैंक ऑफ हिंदुस्तान का एस्टैब्लिशमेंट 1770 एडी में हुआ था। इसके बाद अगर हम बात करें एक वो बैंक जिसको पहली बार मैनेज किया था इंडियन ने, तो बैंक मैनेज्ड बाय इंडियंस, तो वो बैंक जिसको इंडियंस ने मैनेज किया था उसका नाम हो जाएगा औध कमर्शियल बैंक। तो औध कमर्शियल बैंक वो पहला बैंक होगा जिसको टोटली मैनेज कर रहे हैं कौन, आपके इंडियन। तो बैंक ऑफ हिंदुस्तान इंडिया का सबसे पहला बैंक ज़रूर था, पर इसको मैनेज मेंटेन इंडियंस नहीं कर रहे थे, और इंडियंस के द्वारा मेंटेन किया गया बैंक हो जाएगा आपका औध कमर्शियल बैंक। और दूसरा क्वेश्चन जो आपको आना चाहिए, वो बैंक जिसने पहली बार इंडियन पैसा यानी कि इंडियन कैपिटल का यूज़ किया, तो इंडियन कैपिटल का यूज़ करने वाला पहला बैंक हो जाएगा पंजाब नेशनल बैंक। तो यहाँ पे देखो ये बैंक है ब्रिटिशर यानी कि आपके जो है इंग्लिश पीपल्स जो है इसको मेंटेन कर रहे थे। यहाँ पे इंडियन मेंटेन ज़रूर कर रहे थे, इसको मैनेज ज़रूर कर रहे थे, पर इंडियन पैसे के तौर पे नहीं कर रहे थे। पहला बैंक जहाँ पे इंडियन पैसे के तौर पे आपके बैंक को मेंटेन किया जा रहा था, that is Punjab National Bank. Thank you.